हेलो टैलेंटेट पीपल्स वेल्कम टू एजुमित्रा तो आज के इस लेक्चर में हम मिलका समझने जा रहे हैं क्लास एट सोसल साइंस के हिस्ट्री बुक आवब पास्ट के सेगेंड चैप्टर को जिसका नाम है फ्रॉम ट्रेड टू ट्रेटरी तक कम्पनी एस्टाबलेश पावर के प mornings पावर परट को जैसा कि मैंने आपको बनाट को इस चैप्टर को मैंने चार लेक्चर में कोवर किया है तो आज इस चैप्टर का पूर्ठ है लांज पार्ट फैस में हम पूरे कौश कर लेंगे कर लेंगे तो चलिए शको करते हैं तो सुरू करने से पहले आग इंडिया में उसके बाद देखा था कि इसेट अप हुई थी उन्होंने अपना ट्रेट कैसे शुरू किया सबसे पहले क्या ट्रेट सुरू हुआ था में फिर आम ने देखा कि ट्रेट से यानि वैपार से बहुत सारे बैटल्स भी हो सकते हैं कैसे वह बैटल का कारण बनती है तो फिर आम ने जो बैटल लेगा था वो बैटल देखे जैसे बैटल अप पलासी जो हुआ था 23rd of June 1757 फिर आम ने देखा था बैटल अप बक्सर जाट वास 14-1764 फिर आम ने देखा था कंपनी ऑफिशियल बिकेम नवोब कैसे बिटिस ऑफिशियल जो थे सारे के सारे यू एक्स्पैंड किया दीरे दीरे हमारे कंट्री में बढ़ाया और उसने सारे के सारे ट्रेटरिस पर अपना कपजा कर लिया फिर हमने देखा था टीपूल स्लतान जिनको मैसूर का सेर यानि टाइगर अप मैसूर कहा जाता है और हमने बात कि थी आंगलो महराश्ट्रा वार् इंगलेश पीपलर महराश्ट्रा वार्ष्टक में तो आज के सिशन कहां मारा टॉपिक है क्लेइं टू पारामाउंक्टेशी पहले बात करते हैं याया पारामाउंक्ट टेश्टी होता क्या है झालिउै या फॉर्त पारामाऊंटेश्टवग्यून कभी अर्ना टॉर्यक् Immune क्या है पावरियों करना चाहता था क्यों उनके पास बहुत ज्यादा पास हो सब्रावियुल्च कर सकते ते यह चाहते थे कि इंडिया के साथ चेत्र में अपना कभजा कर सकतें अपने आर्मी को ex-pand कर सकतें इंडिया पूरी तरह से यूट सके और बृटिस को ज्याधा रिज बना सके इसलिए उन्हें सकते स्टा ह creativity क्लेम किया फिश्को पारमांंट सटर्ल यह सप्री पाःट्स पाल थे और अधर ढैटिसों सवाइंसरह फोड शाय्ट अफ्र सब्सक्राइब टेस इंडिया दिस एन्हांसे डिजार टू रूल होल्ड टरेटेस आंडे स्टार्ट डिरेक्ट कंसीक्वेंट अंदर लॉज हास्टिंग तो जैसा कि बिट्यश का गड़ थे कि धीरे धीरे वह बैटल से लड़ते ही जा रहा थे जैसे उन्हें लाए बैटल पपलासी उन्हें लाए बैटल प्सक्राइब करने लगा था अब उनके मन में क्या क्क्रीस आ गई कि पूरिय इंडिया के जितने भी चेतता है जितने जितने भी तरेया उसपर रूल करें चैनले की हम पूरे कंरी पर मिकों कर आर् सोते संन्हीं कि पर dumb mere god स्टार्ट कर दिया वो सबको बंदी बनाने लगे और किसके अंडर यह हो रहा था कौन यह करवा रहा था डैट वल दनिन अंडर लॉड हैस्टिंग्स कब यह हुआ हमारे पास डूरेशन पीरेट दिया है 1813-1823 यह दस साल के यह पीरेट में इंडिया को पूरे तरह से सब्सक्रिग्स के पासथिन आप बिजल अजा इंडिया घीजे निया सब्सक्रिग्स जी यह चाहते हैं चाहते हैं उधिए इंड्या के फ़री नचेंग लन चक्रिख यह बाइन से रूल कर लिया था तो वह सिक्यूर करना जाए था नौस्ट वेस्ट पाश्ट को फॉर्ध देड्ड तो इसके लिए उन्हें ने क्या किया सिक्यूर करने के नौस्ट फ्रंट को उन्हें कि वार्स डिले विद अफगनिस्तान अपंजाब और फाइनली वॉन ओवर इ बिसिकली रफ्लीर समझा देता हूं तो देशिज मैप इंडिया को यह वाहा हमारा इंडिया कम अप्धिस नॉर्थ यह नॉर्थ इस जोड जाओ इसे सव इसे इस वेश्ट तो यहां मैंपिस डाक्षिन के बाद में इस वाही तो यह नोर्थ वेस्ट वेस्ट नॉर्थ था न उपियाए पट्रेम् उपॉट यहां आताए हमारा पंजाब गुझरात वगारा वैज़ागे तो वह क्या करना चाहते के तर कि अपना सिक्व कर अपने संमराज जी सेक्योर करें और कोई उस पर रूल कर सके तो इसके लिए उन्हें नंए क्या किया हमला कर दिया लगाये लड़े किस्को अपने नौर्थ वेस्टन पार्ट उन्होंने इसको कैप्चिर करना शुरू कर दिया अब आते हमारे नेक्स्ट टॉपिक की और हमने यहां पड़ा क्लेम पार्ट यानि ज्यादा पावर पाने के लिए ज्यादा सक्ती पाने के लिए कैसे बहुत सारे लराया लड़ी बहुत सारे युद्द लरी और इसका नेच्ट इसका रीडर कौन थे लॉड हैस्टिंग और वह नर्थ वेस्टन नर्थ वेस्ट फ्रंट में भी अपना एंपायर अपना समराज को बढ़ाना चाहते हैं इसलिए उन्होंने वार्ज लड़ाया लड़ी है किसके खिलाब अफगनिस्तान और पंजाब अफगनिस्तान से किस साल में जीते हैं 1843 और पंजाब से 1849 अब हम मैं आपको समया दूंगा तो आपको अच्छे तरह से क्लियर हो जाएगा कि यह पॉलिसी यह से दानती है प्रिंस्पल है क्या तो अंडर दर रीजन अंडर दर रेंड अफ लॉड दलहाउसी तो लॉड दलहाउसी क्यों थे वह एक ब्रिटिस इंदी ऑफिशल थे उनके अं प्रिटिस इंडिया को लूटने के लिए उन्होंने एक नया पॉलिसी बनाया था यह क्या करता है बेसिकली सपोस करो आप यह कराज्य हमारे कंट्री में इस इधार किंग्रम इन डो गांट्री और यह कंग्डम है नाम देते त्ने इस झिंग्डम ए डिस पीड़ अब तो यहां भी कोई राजा होगा ऑश सब्सक्राइब है और यहां भी कोई राजा होगा नहीं कि इसने मिर्ट्ट के बाद अगला राजा कौन बनेगा उनके बेटा होगा ही नहीं तो इसलिए पहले कि एक सवन को अडॉप्ट कर लिया यानि गोद ले लिया दूसरे से सपोज करो कि अनाथ आले से बच्चे को गोद ले लिया तो यहां बिटीस ने क्या किया डॉक्तिंग और लेपसेला है तो इसके अकॉर्डिंग क्या है कि ऐसा रूलर जिसका कोई लीगल हेयर नहीं है हेयर मिस्वारेस यानि किसी वी व्यक्ति किसी इंसान का और सब्सक्राइब करदा करें तो वह अपने प्रोपटी को सरपास नहीं कर सकता है किसको यह को यह सब् comply सकता है इसके बाद यह तो राजा बन सकता है सारा का सारा यह ज़ब यहाँ बन सकता है इसको राजा का कोई बीचीजों में अधिकार नहीं मिले बिटिस ने हमारे कंट्री में लाय था और अब का होगा बेसिकली कि यह राज ए जो था उसका तो नया राजा बन गया उसका बेटा अपने पिता के बाद लेकिन राज बी जो था उसके बेटे को बेसिकली कुछ नहीं मिला उसको वहां से निकाल दिया गया उसको वहां से िगल वारिस नहीं होगा तो अगर कोई उसका महीं होगा तो उसको कोई भी उसका poverty नहीं दिया जाएगा और यह property किसका हो जाएगा यह प्रफ्रप्य थिजा करिंगे अधिपत्र से यह फ्लोटर सानःगे तभी मिलेगा जब अ है तो सतारा 1848 संभलपूर 1850 एन जहांसी एन 1850 वे एनेक्स्ट बाइडिस पॉलिशी तो अब क्यों 1848 1850 और 1854 में तीन जगह में कहा था संभलपूर एन जहांसी में ऐसा ही सिच्विशन आया कि राजा तो थे लेकिन उनका कोई अपना लीगल हेर नहीं था अपना कोई सन नहीं नहीं था उन्होंने या तो उनके पास सन ही नहीं था डॉटर थी या उन्होंने सिर्फ बेटी थी या उन्होंने अडॉप्टेर सन को लिया था तो वहां क्या हुआ बेसिकलिए विटिस क्या करने लगा कि आप यहां के राजा नेक्स अपने अडॉप्टेर सन को नहीं बन तो यह था बेसिकली डॉप टॉक्टिंग लाप लाप से तो यह बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक से आगे जब जाओगे कॉंपर्टिरिव एक्जाम्स में जब यूपीसी प्रिपरिशन में तो उसमें भी बहुत पारी से कॉश्चन आते हैं तो यह टॉपिक 18-7 जो की लड़ा गया था यानी जो रिवाल्ट हुआ था जो लड़ाई हुई थी उससे यह कनेक्टेर एकोन डॉक्टिंग लाप से तो यह बेसिकली अच्छे सियाद रखना तो पहले हमने क्या देखा था बैटल अप पलाशी हुआ फिर हमने क्या देखा था बैटल अब अब हम क्या देख रहे हैं डॉक्टिन और लाप से में एक और देख रहे हैं एक और रिवाल्ट देख रहे हैं एक और लड़ाई हो है जाटी डिवाल्ट ऑफ 1857 यानी अठारासु संतावन की लड़ाई अब हम इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक सा डिल करने जा रहा है फाइनली हमारा चैप्टर खातम होने वाला है तो अन्मेस्ट्रेशन अंडर ब्रेटिस सो हिस्ट्री सेक्शन में बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती है कि उन्हें बहुत सारे लोग बोड हो जाते हैं तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बता सकते हैं कोशिस करेंगे कि उसका आंसर आपको इमेडियेटली दे सके हैं तो इन 1773 यानि 1770 में क्या हुआ वैरन हैस्टिंग्स हमने क्या पर आता लाट हैस्टिंग्स में पहले परा था वैरन हैस् आता है स्ट्वियम्टी तो इन 17 children वेफ गर्नर जनरल है श्जवान पर आता हैस्टिंग्स में अधिक गर्णर जो को इंग्स प्राइब आताषा और बॉंबे इस मुंबाई तो यह बेसिकली मदरास और बॉंबे उसके पुराने नाम है लेकिन आज हम मदरास को चन्नाई के नाम से जानते हैं और बॉंबे इस दोनस मुंबाई तो आपको यह पता हो गए तो क्या हुए गवर्नरेशन गवर्नरों का वी हैंड वह क्या करने लगे कि बाकी सारे गवर्नर सकु करने लगे कहां कि मदरास की और बॉंबे की सेपरेट सिवल और क्रिमिनल कोट्स वे सेट अप अंदर दो सूपर विजन ऑफ कलेक्टर क्या होता जिसको में डिस्टिक मजिस्टेट बोलते हैं किसी भी डिस्टिक का हैड यानि ऐसा इंसान जो टैक्स वगएरा अड्मिनिस्टेशन पर धियान देता है डिदो लोन अस्ट सिविल कोट सिविल कोट क्या सा जिसमें लोग अपना कॉमन प्रॉब्लम लेकर जा सकते हैं लेंड मैरेज एड्यूकेशन या एनी छोटा मोटा लराई वगरा तो इसके लिए हमने क्या देखा कि सिविल और क्रिमिनल कोट डो टाइप के कोट बनाने कर तो जहां लोगों को जश्टिस मिल पाए और इसके किसके निगरानी में किसके अंडर में हुआ क्लेक्टर के अंडर में हुआ तो निउच सेट अफ लॉज्व वेर कंपाइल बाइम मफ्टीस और ब्रामिन्स फॉदर रिलिजिजिज इंटर प्रेशन इसके बाद क्या हुआ कि अलग अलग कोई इंटरप्रेशन हो सके लोग उसको अच्छे से समझ सके तो यहां देखा हमने कि अंडर में अडिमिस्टरेशन कैसा हुआ ने कामकाज कैसे किये कैसे वायन हैस्टिंग्स को क्या बना दिया गवर्नर जनरल बंगाल का बना दिया और वह कंट्रोल करने लगे किसको इसमार्स को सदा मिलेगी और विक्टेम्स को जश्टीज मिलेगा इसस चाप्टर में basically हमने पढ़ा एड्मिस्टेशन अंदर बिट्श करी में का श्रू के बारे में हमने पढ़ा ट्रू को मैश्यूर के बारे में कॉंपनी रू एक्सपांड़ू प्रे सब्सक्राइब करें तो अगर आपको कोई भी इस टॉपिक में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में बस टॉपिक का नाम लिखिए और आप लिख सकते हैं आप लग्षाइब अब लिखिए और इस टोपिक में खोशिश करूँगा कि इस पार्टिकुलर टॉपिक पर एक नए वीडियो ला सकूँ और आप उसको अच्छे से क्लियर कर सकूँ तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले लेक्शे में किसी और इजुके लेटर टॉपिक के साथ तो तिल देन स्टे क्रियेटिव कीप लर्निंग और मोस्ट आफ आफ फॉल तो अगर आपने चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन का बटन दब भूलिए क्योंकि मैं अपने चैनल पर आपसे जो के साथ लेटर वीडियो लाता रहता हूं तो थैंक यू फो वाचिंग सी यू अगेन बाबाए